नमस्कार बच्चों, मेरे YouTube channel Gyanvardhan by Rita Yadav में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है। बच्चों, आज हम NCERT की छठी कक्षा की पुस्तक रुचिरा भाग एक के प्रथम पाठ शब्द परिचय का अध्ययन करेंगे। इस पाठ में आकारांत पुल्लिंग शब्दों का प्रयोग किया गया। यहाँ पर अधिकतर जितने भी शब्द आपको पाठ में मिलेंगे वे सब अकारांत पुल्लिंग शब्द हैं। आकारांत पुल्लिंग शब्द से हम क्या समझते हैं? वे पुरुषवाचक शब्द जिनका अंत अस्वर से होता है, वे आकारांत पुल्लिंग शब्द कहलाते हैं। तो सबसे पहले हम पाठ से संबंधित शब्दार्थ को करेंगे। हमारा पहला शब्द है चषकः। चषकः अर्थात गिलास। बृहत बृहत का अर्थ होता है बड़ा। शौचिकः दर्जी। खेलती खेलता है, यानी एक खेलता है। सीव्यति सिलाई करता है। शुनकौ शुनकौ शुनकः होता है एक कुत्ता, और शुनकौ क्योंकि द्विवचन में है इसलिए इसका अर्थ हुआ दो कुत्ते। गर्जतः दो गरजते हैं। उच्चई जोर से। एतौ ये दोनों। बुक्कतः भौंकते हैं, यानी दो भौंकते हैं। बलिवर्दौ दो बैल। धावतः दौड़ते हैं। कर्षतः जोतते हैं या जोत रहे हैं। वृद्धा बूढ़े। गायंती गाते हैं या गायन करते हैं। हसंती हंसते हैं। स्यूताः थैले। हरितवर्णाः हरे रंग के। नीलवर्णाः नीले रंग के। बच्चों, किसी भी पाठ को समझने के लिए हमें सबसे पहले उनके शब्दार्थ को समझना अनिवार्य होता है। तो अब हमने शब्दार्थ कर लिए, अब इसके बाद हम पाठ का अनुवाद करेंगे। एषः कह, एषः का अर्थ होता है यह, और कह का अर्थ होता है क्या। एषः कह, यह क्या है। एषः चषकः, यह गिलास है। किम एषः बृहत्, क्या ये बड़ा है। न एषः लघु, नहीं यह छोटा है। सह कह, वह कौन है। जो एषः शब्द का प्रयोग हम करते हैं वो उस वस्तु के लिए करते हैं जो हमारे पास होती है, चाहे वो कोई व्यक्ति हो चाहे वह कोई वस्तु हो। और सह शब्द जो है ये दूर के लिए प्रयोग किया जाता है। जैसे अब ये दर्जी थोड़ा दूर है तो सह कह, वह कौन है। सह शौचिकः, वह दर्जी है। शौचिकः किम करोति, दर्जी क्या कर रहा है।
किम सह खेलति? क्या वह खेल रहा है? न, सह वस्त्रम सीव्यति। नहीं, वह कपड़ा सिल रहा है या वह वस्त्र को सिल रहा है। एतौ कौ, ये दो कौन हैं? एतौ शुनकौ स्त, ये दो कुत्ते हैं। किम एतौ गर्जतः, क्या ये दोनों दहाड़ते हैं? अब कुत्ते तो दहाड़ते नहीं है, शेर दहाड़ता है, तो क्या ये दोनों दहाड़ते हैं? न एतौ उच्चै बुक्कत, नहीं ये दोनों जोर से भौंकते हैं। तौ कौ, वे दोनों कौन हैं? तौ बलिवर्दौ स्त, वे दो बैल हैं। किम तौ धावतः, क्या वे दोनों भाग रहे हैं? न तौ क्षेत्रम कर्षत, नहीं वे दोनों खेत जोत रहे हैं। एते के, ये सब क्या हैं? एते स्यूताः सन्ति, स्यूता यानी बैग या थैले, ये सब थैले हैं या ये सब बैग हैं। किम एते हरितवर्णाः, क्या ये सब हरे रंग के हैं? नहीं, एते नीलवर्णाः सन्ति, नहीं ये नीले रंग के हैं। ते के, ये सब कौन है? ते वृद्धाः सन्ति, वे सब वृद्ध हैं, वृद्ध यानी बूढ़े हैं। किम ते गायन्ति, क्या वे सब गा रहे हैं? नहीं, ते हसंती, नहीं वे सब हंस रहे हैं। बच्चों आप देखेंगे कि यहाँ पर जो एतत् शब्द है उसके पुल्लिंग का एषः, एतौ और एते, ये तीनों वचनों का प्रयोग आ गया। और उसी प्रकार तत् शब्द का सह, तौ और ते, तत् शब्द का भी पुल्लिंग का तीनों वचनों में प्रयोग यहाँ पर हो गया। अब इसके पश्चात हम करेंगे पाठ के अभ्यास प्रश्न। तो हमारा पहला प्रश्न है उच्चारणम कुरुत। हमें केवल इन शब्दों का उच्चारण करना है, तो मैं आपको उच्चारण के साथ साथ इनके अर्थ भी बता देती हूँ। छात्रः छात्र, शिक्षकः यानी अध्यापक, मयूरः मोर, शुकः तोता, बालकः बालक, गजः हाथी, मकरः मगरमच्छ, बिडालः बिल्ला बिलाव या बिल्ला, मूषकः चूहा, चालकः यानी ड्राइवर, घटः घड़ा, दीपकः दीपक, अश्वः घोड़ा, चंद्रः चंद्रमा, गायकः गायक। हमारा अगला प्रश्न है इसी का पार्ट ख, चित्राणि दृष्ट्वा पदानि उच्चारयत, यानी इन चित्रों को देखकर हमें इनके संस्कृत शब्दों का उच्चारण करना है। पहली जो हमारा पहला चित्र है वो है कृषकः। कृषकः अर्थात किसान, वृषभः अर्थात बैल, भल्लुकः अर्थात भालू, मंडुकः अर्थात मेंढक, कपोतः अर्थात कबूतर, पयंकः अर्थात पलंग, दूरभाषः अर्थात दूरभाष या टेलीफोन, काकः कौआ, शौचिकः दर्जी। अब हमारा सेकंड क्वेश्चन का क पार्ट है वर्ण संयोजनेन पदम लिखत, यानी ये जो हमें यहाँ पर वर्ण दिए गए हैं उनको हमें जोड़कर शब्द बनाना है। तो बच्चों एक चीज आप यहाँ पर ध्यान से देखेंगे कि हर व्यंजन वर्ण में हलंत लगा हुआ है और स्वर में कभी भी हलंत नहीं लगता। और जब भी हमें शब्द बनाना होता है तो हमें स्वर और व्यंजनों दोनों का प्रयोग करना होता है और हमें दोनों को जोड़कर ही शब्द बनाना होता है। जैसे यहाँ पर है च अ च श अ श क अ क, तो क्या शब्द बन गया? चषकः अर्थात गिलास। स औ सौ, च ई ची, क अ कह, तो क्या बन गया? शौचिकः अर्थात दर्जी। श उ शु, न अ न, क औ कौ, शुनकौ अर्थात दो कुत्ते। ध आ धा, व अ व, त अ त, धावतः यानी दो दौड़ते हैं। व री व्री, द ध आ वृद्धा, वृद्धा यानी कई बूढ़े। ग आ गा, य अ य, न त ई गायंती यानी कई गाते हैं। इसका ख पार्ट है पदानाम वर्ण विच्छेदम प्रदर्शयत, यानी जिस प्रकार हमने यहाँ पर वर्ण जो टूटे हुए वर्ण थे, जो विच्छेद वर्ण थे, उनको जोड़कर हमने शब्द बनाया और इस प्रश्न में हमें शब्द दिए गए हैं, हमें उनका विच्छेद करना है। जैसे लघु, लघु का ल अ ल बन गया और घ उ घू बन गया। अगर अंत में विसर्ग है तो हम अंत में विच्छेद करते वक्त भी विसर्ग लगाएंगे। सीव्यति, स और बड़ी ई सी, व जो है वो पूरा नहीं है, आधा है, इसलिए व आ, हम हलंत के साथ ही लिखेंगे। फिर य अ य त और छोटी ई की मात्रा सीव्यति।
वर्णाः, व, अ, व, र, ण, आ। वर्णाः, र हमने पहले इसलिए लिखा क्योंकि जो र ऊपर लगता है किसी भी वर्ण के, उसका उच्चारण पहले होता है, लेकिन उसे लिखा अगले वर्ण पे जाता है, इसलिए हमने र को पहले लिखा। कुकुरऊ कुकुरऊ में क, उ, पहला क्या बन गया? क, उ और क, कु तो क क, उ और र, औ, कुकुरऊ। मयूरः, म, अ, म, य, उ, यु, र, आहा, मयूरः। बालकः, ब, आ, ल, अ, क, अह, बालकः। तो इस प्रकार हम शब्द को तोड़ेंगे और वर्णों में आप यह ध्यान रखेंगे कि हर व्यंजन वर्ण पे हमें हलंत लगाना है और स्वर में हमें हलंत नहीं लगाना। अगला प्रश्न है, उदाहरणम दृष्ट्वा रिक्त स्थानानि पूरयत, यानी उदाहरण को देखकर रिक्त स्थानों को पूरा कीजिए। यहाँ पर जो ये तीन लाइनें हैं, ये एक वचन की लाइन है, ये द्विवचन की लाइन है और ये बहुवचन की लाइन है। तो जैसा कि हमने पांचवी कक्षा में पढ़ा था, अकारांत पुल्लिंग शब्द, स्त्रीलिंग शब्द और नपुंसकलिंग शब्द, और हमने तीनों वचनों में पढ़े थे। तो यहाँ पर एक हमें उदाहरण दिया गया है, चषकः, चषकौ, चषकाः, एक गिलास, दो गिलास, कई गिलास। तो अब हमें जो अगले शब्द दिए गए हैं, हमें उन्हें तीनों वचनों में बदलना है। अब यहाँ पर एक वचन नहीं दिया गया, लेकिन द्विवचन दिया गया है और द्विवचन में है बलिवर्दौ। तो इसका एक वचन क्या बन जाएगा? बलिवर्दः, और इसका द्विवचन बलिवर्दौ और बहुवचन में बलिवर्दाः। एक बैल, दो बैल, कई बैल। शुनकः, शुनकौ, शुनकाः, एक कुत्ता, दो कुत्ते, कई कुत्ते। मृगः, मृगौ, मृगाः, एक हिरण, दो हिरण, कई हिरण। शौचिकः, शौचिकौ, शौचिकाः, एक दर्जी, दो दर्जी, कई दर्जी। मयूरः, मयूरौ, मयूराः, एक मोर, दो मोर, कई मोर। अब हमारा अगला प्रश्न है, चित्राणि दृष्ट्वा संस्कृत पदानि लिखत, यानी इन चित्रों को देखकर हमें इनके संस्कृत शब्द लिखने हैं। तो पहला जो चित्र है उसमें क्या दिख रहा है हमें? हाथी, और हाथी को संस्कृत में क्या कहते हैं? गजह, क्योंकि एक ही हाथी है इसलिए हम यहाँ क्या लिखेंगे? गजह। अगले चित्र में कौआ है, तो कौए के लिए क्या है? काकः। यहाँ पर चंद्रमा है, उसके लिए क्या संस्कृत शब्द है? चंद्रः। यहाँ पर ताला है, ताले के लिए संस्कृत में क्या कहते हैं हम? तालह। यहाँ पर भालू है, भालू के लिए क्या हो जाएगा? भल्लुकः। और यहाँ पर बिलाव है, ये विडाल की जगह ब हो जाएगा, बिडालह। बिडालह यानी एक बिलाव।
अगला है चित्रम दृष्ट्वा उत्तरम लिखत। चित्र को देखकर उत्तर लिखिए। यहाँ पर जैसे चित्र बना हुआ है और चित्र के आधार पर यहाँ पर प्रश्न पूछ, पूछे गए हैं तो उसके आधार पर हमें उनके उत्तर भी संस्कृत में देने हैं। बालकः किम करोति? बालक क्या कर रहा है या क्या करता है? तो यहाँ पर हमें दिख रहा है कि बालक जो है वो पढ़ रहा है। तो इसका आंसर आ, क्या हो जाएगा? बालकः पठति, बालक पढ़ रहा है। यहाँ पर आप देखेंगे दो घोड़े जो हैं वो दौड़ रहे हैं। प्रश्न है अश्वौ किम कुरुतः? दो घोड़े क्या कर रहे हैं? तो उत्तर में क्या आएगा? अश्वौ एज इट इज आ जाएगा, अश्वौ धावतः, क्योंकि दो घोड़े दौड़ रहे हैं इसलिए क्या उत्तर होगा? धावतः। अश्वौ धावतः, दो घोड़े दौड़ रहे हैं। अगला है कुकुराहा किम कुर्वन्ति। यहाँ पर तीन कुत्ते हैं तो कुकुराहा किम कुर्वन्ति, कुत्ते क्या कर रहे हैं? कुकुराहा बुक्कंती, कुत्ते जो हैं क्या कर रहे हैं? भौंक रहे हैं। यहाँ पर बहुवचन है दोनों शब्दों में, कर्ता में भी और क्रिया में भी। अगला है छात्रौ किम कुरुतः, दो छात्र क्या कर रहे हैं? तो आप यहाँ देखेंगे कि ये अटेंशन की पोजीशन में खड़े हैं, इट मीन्स ये नेशनल एंथम गा रहे हैं या कोई गीत गा रहे हैं। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा? छात्रौ गायतः। अगर हमारा कर्ता द्विवचन में है तो उसकी क्रिया भी द्विवचन में ही होगी। तो छात्रौ गायतः, दो छात्र गा रहे हैं। अगला है कृषकः किम करोति, किसान क्या कर रहा है? इस चित्र में आपको दिख रहा है कि किसान जो है वो खेत को जोत रहा है। तो यहाँ पर इसका उत्तर क्या होगा? कृषकः क्षेत्रम कर्षति, किसान खेत को जोत रहा है। गजौ किम कुरुतः, यहाँ दो हाथी हैं जो चलते हुए दिखाई दे रहे हैं और हमारा प्रश्न है कि गजौ किम कुरुतः, हाथी क्या कर रहे हैं? तो गजौ चलतः, दो हाथी चल रहे हैं। तो इस प्रकार आप चित्र को देखकर प्रश्नों के उत्तर लिखेंगे। हमारा अगला प्रश्न है पदानि संयोज्य वाक्यानि रचयत, यानी यहाँ पर हमें पहली लाइन में कर्ता दिए गए हैं और दूसरी लाइन में क्रिया दी गई है। तो हमें कर्ता और क्रिया को जोड़कर वाक्य बनाना है। जैसे यहाँ पर है गजाहा, अब ये बहुवचन है तो क्रिया भी बहुवचन होगी, तो गजाहा चलंती यानी कई हाथी चलते हैं। पहला वाक्य बन गया गजाहा चलंती। दूसरा वाक्य सिंहौ गर्जतः, दो शेर दहाड़ते हैं। तीसरा गायकः गायति, एक गायक गाता है। बालकौ पठतः, दो बालक पढ़ते हैं। मयूराः नृत्यन्ति, कई मोर नाचते हैं। तो आप देखेंगे कि कर्ता के अनुसार हम क्रिया लगाएँगे। अगर हमारा कर्ता बहुवचन है तो क्रिया भी बहुवचन, कर्ता द्विवचन है तो क्रिया भी द्विवचन, अगर कर्ता एक वचन है तो क्रिया भी एक वचन। तो इस आधार पर आप यहाँ पर वाक्य निर्माण करेंगे। हमारा अगला प्रश्न है मंजुषातः पदम चित्वा रिक्त स्थानानि पूरयत। यानी ये जो हमें मंजूषा दी गई है, ये हमें बॉक्स दिया गया है, इनमें से हमें क्रिया शब्दों को चुनकर इन रिक्त स्थानों को पूरा करना है। अब मयूराह, हमें हर बात का एक मतलब हर प्रश्न में एक बात का ध्यान रखना है कि अगर कर्ता हमारा जिस भी वचन में होगा, क्रिया भी हमारी उसी वचन में होगी। मयूराहा, अब मयूराहा बहुत सारे मोर हैं तो क्या होगा? अब यहाँ पर बहुवचन वाली क्रियाएँ दो ही हैं, नृत्यंती और फलंती। अब मयूर जो है वो फल तो नहीं देते, तो जो मोर है वो क्या करते हैं? नाचते हैं। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? मयूराहा नृत्यंती। फिर है गजऊ, दो हाथी हैं और यहाँ पर दो ऑप्शन है हमारे पास, गर्जतः चलतः। अब हाथी दहाड़ेंगे तो नहीं, तो क्या हो जाएगा? गर्ज, गजऊ चलतः, दो हाथी चलते हैं। वृक्षाः फलंती, वृक्ष जो है वो फल देते हैं, क्योंकि यहाँ पर हम नित्यंती ले चुके हैं तो बहुवचन का सिर्फ़ एक ही बचा है हमारे पास, फलंती। वृक्षाः फलंती, कई वृक्ष जो हैं वो फल देते हैं। सिंहौ गर्जता, दो शेर दहाड़ते हैं। वानरः खादति, एक बंदर खाता है। अश्वः धावति, एक घोड़ा दौड़ता है। तो इस तरीके से आपने देखा कि शब्दों के आधार पर अब शेर है तो दहाड़ेगा ही, बंदर है तो खाएगा ही, घोड़ा है तो दौड़ेगा ही। तो इस आधार पर हम यहाँ पर वाक्यों को पूरा करेंगे। हमारा अगला क्वेश्चन है सह तौते। ये हमने तत् शब्द के अंतर्गत पढ़ा था, सर्वनाम शब्द के अंतर्गत, कि जो तत् शब्द है उसका पुल्लिंग रूप होता है सह तौ ते, यानी वह एक, वे दो, वे सब। तो इत्येभ्य उचितम सर्वनाम पदम चित्वा रिक्त स्थानानि पूरयत, यानी यहाँ जो हमें कर्ता दिए गए हैं, हमें इन तीनों में से कोई भी एक सर्वनाम शब्द यहाँ पर लगाना है। और इस चीज का हम हमें ध्यान रखेंगे कि अगर हमारा कर्ता एक वचन में है तो क्या आएगा? सह। हमारा कर्ता द्विवचन में है तो क्या आएगा? तौ। और हमारा कर्ता अगर बहुवचन में है तो क्या आएगा? ते। अब जैसे यहाँ पर है अश्वः धावती, घोड़ा दौड़ता है। अब घोड़े कितने हैं? एक अकेला घोड़ा है, तो इसके लिए सर्वनाम शब्द क्या आ जाएगा? सह धावती, वह दौड़ता है। गजाहा चलंती, कई हाथी चलते हैं। अब बहुवचन है तो बहुवचन के लिए क्या होगा? ते चलंती, वे सब चलते हैं। छात्रौ पठता, दो छात्र पढ़ते हैं। यहाँ द्विवचन है तो द्विवचन का सर्वनाम क्या हो जाएगा? तौ पठतः, वे दो पढ़ते हैं। वानराः क्रीडन्ति, कई बंदर खेलते हैं। बहुवचन में है तो त्रे क्रीडन्ति, वे सब खेलते हैं।
गायकः गायति, एक गायक गाता है तो एक गायक है तो क्या हो जाएगा? सह गायति, वह गाता है। मयूराः नृत्यन्ति, कई मोर नाचते हैं। ते नृत्यन्ति, वे सब नाचते हैं। तो आपने यहाँ देखा कि हमने पाठ के अभ्यास प्रश्नों को कर लिया है और इसके बाद यहाँ पर एक ध्यातव्यम में कुछ प्रमुख बातें लिखी हुई हैं, हम इनको भी पढ़ लेते हैं। संस्कृते त्रीणि लिंगानि भवन्ति, यानी संस्कृत में कितने लिंग होते हैं? तीन, पुलिंगम, स्त्रीलिंग और नपुं नपुंसकलिंग च। पहला पुल्लिंग, दूसरा स्त्रीलिंग और तीसरा नपुंसकलिंग। पुल्लिंग जो पुरुषवाचक शब्दों का ज्ञान कराए, स्त्रीलिंग जो स्त्रीवाचक शब्दों का ज्ञान कराए और नपुंसकलिंग जो शब्द ना पुल्लिंग होते हैं और ना स्त्रीलिंग होते हैं, वे किसके अंतर्गत आते हैं? नपुंसकलिंग के अंतर्गत। अगला है, संस्कृते त्रया पुरुषाः भवन्ति। संस्कृत में तीन पुरुष होते हैं, प्रथम पुरुषः, मध्यम पुरुषः, उत्तम पुरुषः च। प्रथम पुरुष यानी वक्ता और श्रोता को छोड़कर सब प्रथम पुरुष के अंतर्गत आते हैं। मध्यम पुरुष सुनने वाला व्यक्ति यानी श्रोता, उत्तम पुरुष बोलने वाला व्यक्ति अर्थात वक्ता। संस्कृते त्रीणि वचनानि भवन्ति। संस्कृत में तीन वचन होते हैं, एक वचनम, द्विवचनम, बहुवचनम च। एक वचन, द्विवचन और बहुवचन। एक वचन एक वस्तु का या व्यक्ति का ज्ञान कराता है, द्विवचन दो वस्तुओं या दो व्यक्तियों का ज्ञान कराता है, बहुवचनम यानी तीन या तीन से ज्यादा वस्तुओं या व्यक्तियों का ज्ञान कराता है। तो बच्चों, आज हमने शब्द परिचय जो पार्ट वन है, जिसमें अधिकतर आकारांत पुल्लिंग शब्दों का प्रयोग किया गया है, इसका अनुवाद और इसके अभ्यास प्रश्न, ये दोनों हमने यहाँ पर किए। हम अगले पाठ के साथ फिर उपस्थित होंगे। धन्यवाद।